हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अपना channel vision best approach. Partial differentiation के अंतर्गत ये फोर्थ वीडियो lecture है। पार्शियल डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएशन के अंतर्गत ये है आपका lecture फोर। और इस lecture का जो क्वेश्चन है इस तरीके से है, हमें u कोई फंक्शन दिया हुआ है थ्री वेरिएबल्स x, y और z में, और u आपका होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री थ्री है। U यहाँ पे हम देख रहे हैं कि x square y plus y square z plus z square x है, और ये क्या है, which is, which is a homogeneous function, homogeneous function, homogeneous function in, in three, homogeneous function in three, three variables, three variables x, y and z of degree, degree three. देखिए हम होमोजीनियस क्यों कह रहे हैं, u में देखिए वन टू थ्री टर्म्स हैं और हर एक टर्म की डिग्री इक्वल है। पहला term x square y, x का पावर टू, वाई का power one, two plus one three. Degree निकालने के लिए हम लोग वेरिएबल का पावर प्लस कर देते हैं। Second term y square z, y का पावर टू, जेड का power one, two plus one three. Third term z square x, z का पावर टू, एक्स का power one, two plus one three. तो इस तरीके से हम किसी फंक्शन का होमोजीनियटी चेक कर सकते हैं कि दिया गया फंक्शन होमोजीनियस है या नहीं है। उसके लिए फंक्शन में जितने भी टर्म्स हैं हर एक टर्म का आप डिग्री निकालिए। अगर डिग्री अगर हर एक टर्म की सेम होगी तो वह फंक्शन होमोजीनियस होगा। और मैक्सिमम जो किसी भी टर्म का जो मैक्सिमम जो पावर होगा जो वेरिएबल्स आए हैं, हर एक टर्म में जितने वेरिएबल्स आए होंगे उन वेरिएबल्स के पावर का सम प्लस करेंगे तो डिग्री मिलेगा हर एक टर्म का। हम देख रहे हैं कि हर एक टर्म की डिग्री यहाँ पे थ्री थ्री है, इसलिए u जो है होमोजीनियस फंक्शन है थ्री वेरिएबल्स x y z में, और इस u function की डिग्री थ्री होगी। ठीक, तो इस तरीके से हम लोग किसी भी फंक्शन के होमोजीनियस होने के बारे में पता कर सकते हैं कि होमोजीनियस है या नहीं है, हम चेक कर सकते हैं, और किसी फंक्शन का हम डिग्री भी पता कर सकते हैं। तो u हमारे पास होमोजीनियस फंक्शन है, डिग्री जिसकी थ्री है। अब हम लोग को सेकेंड पार्ट ये प्रूव करना है। अब देखिए सेकेंड पार्ट का लीजिए या मेन पार्ट का लीजिए, क्योंकि डिग्री तो हम लोग अलग से इसमें बता रहे हैं और होमोजीनियस भी हम लोग चेक कर रहे हैं इस फंक्शन के होमोजीनियस होने के बारे में। मेनली तो हमें इसको प्रूव करना है, इसको प्रूव करना है। ठीक, लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, d by u plus d by u upon d by x. तो मतलब आप वन को डिफ्रेंशिएट करिए partially with respect to x, तो जब हम u का डिफ्रेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो y और z कांस्टेंट की तरह बिहेव होगा। तो y कांस्टेंट x स्क्वायर का टू एक्स, तो टू एक्स वाई हो जाएगा। यहाँ पे तो x है ही नहीं, तो ये y स्क्वायर z कांस्टेंट की तरफ ट्रीट होगा, जिसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा। यहाँ पे z स्क्वायर x है, z स्क्वायर कांस्टेंट की तरह बिहेव होगा, x का वन हो जाएगा तो z स्क्वायर आ जाएगा, और ये मान लेते हैं कि टू है। उसी टाइप से हम लोग d by u upon d y निकाल लेते हैं। वन का डिफ्रेंशिएशन हम लोग करेंगे y के रिस्पेक्ट में, keeping x and z as constant. तो y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, पहला टर्म एक्स स्क्वायर वाई है तो वो एक्स स्क्वायर कांस्टेंट, y का वन हो जाएगा, y square z, y square का टू वाई, तो टू वाई जेड हो जाएगा। इसमें तो y का टर्म है ही नहीं, तो जेड स्क्वायर एक कांस्टेंट की तरह बिहेव होगा। ये मान लीजिए कि थ्री है। ठीक, अब देखिए हम लोग अब निकाल लेते हैं d by u upon d by z. U का डिफ्रेंसिएशन पार्शियली जेड के रिस्पेक्ट में, तो x और y जो होगा कांस्टेंट की तरह ट्रीट होगा। तो एक्स स्क्वायर वाई, पहले टर्म में x है y है, पूरा का पूरा कांस्टेंट की तरह ट्रीट होगा। और हम जानते हैं कि कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो होता है। वाई स्क्वायर जेड है तो z के रिस्पेक्ट में, तो z का z के रिस्पेक्ट में वन हो जाएगा, तो ये वाई स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ पे x कांस्टेंट z स्क्वायर का टू जेड, तो टू जेड एक्स हो जाएगा।
और ये है फोर। हमें जो रिक्वायर्ड टू प्रूफ है उसका left hand side del by u upon del by x plus del by u upon del by y plus del by u upon del by z है, ये left hand side. Right hand side है x plus y plus z का होल स्क्वायर। तो अगर हम लोग ऑन एडिंग, अगर हम लोग सेकेंड, थर्ड और फोर को अगर हम लोग ऐड कर दें तो देखिए किसी भी इक्वेशन को ऐड हम कैसे करते हैं, लेफ्ट तीनों इक्वेशन का, या तीन है या तीन से ज़्यादा है, चाहे जितना भी है, अगर हम उन सभी इक्वेशंस को ऐड करते हैं, जैसे मेरे केस में तीन इक्वेशन है, एक दो तीन, अगर हम तीनों इक्वेशंस को ऐड करते हैं तो इन तीनों इक्वेशन का लेफ्ट एक साथ और राइट एक साथ ऐड करेंगे। तो इस तरीके से हमें लेफ्ट हैंड साइड मिलेगा del by u upon del by x plus del by u upon del by y plus del by u upon del by z, ठीक। और राइट हैंड साइड में क्या मिलेगा, two x y plus z square plus x square plus two y z plus y square plus two z x. Right hand side थोड़ा हम लोग उसको अरेंज कर लें, ठीक है। X square plus y square plus z square पहले लिख लें, x square y square z square plus two x y plus two y z plus आपका टू जेड एक्स। तो ऐसा लिखने से क्या हो रहा है कि हम देख रहे हैं कि ये कुछ और नहीं है, ये तो फॉर्मूला है। तो हम लिख सकते हैं x plus y plus z का होल स्क्वायर और राइट हैंड साइड क्या है, del by u upon del by x plus del by u upon del by y plus del by u upon del by z. और यही हमारा रिक्वायर्ड टू प्रूफ था, तो हेंस प्रूव्ड, ठीक। एक्चुअली हम लोग यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज किए हैं, a square plus b square plus c square equal a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a जो होता है a plus b plus c का होल स्क्वायर। यहाँ हमने x को रिप्लेस कर दिया है a से, y को रिप्लेस कर दिया है b से, z को रिप्लेस कर दिया है c से। तो हमें x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x के जगह पे मिल जाएगा a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, जिसके जगह पे हम लिखते हैं a plus b plus c का whole square. Actually a plus b plus c का होल स्क्वायर, जब आप a plus b plus c into a plus b plus c जब इंटू करेंगे दो बार तो आपको यही रिजल्ट मिलेगा। और यही हमारा जो है एक वेल नोन अल्जेब्रिक आइडेंटिटी है, और इसी आइडेंटिटी का हेल्प लेते हुए हम लोगों ने ये पूरे के जगह पे लिखा है x plus y plus z का होल स्क्वायर। तो फ्रेंड्स, इस सेशन में इतना ही। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक अच्छे कंसेप्ट के साथ। अगर आपको यह वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो लेक्चर को लाइक कर सकते हैं और अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।